लास्ट कुछ लेक्चर से हम Nano materials के बारे में बात कर रहे हैं, हमने उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में अंडरस्टैंड किया और उनकी इम्पोर्टेंस जो है उसको हमने अंडरस्टैंड किया कि Nano materials की, नैनो पार्टिकल्स की हमारी डेली रूटीन लाइफ में इम्पोर्टेंस क्या है। सो, आज का जो लेक्चर है it is all about the synthesis of nano materials और नैनो पार्टिकल्स, कि हम जो है Nano materials को, नैनो पार्टिकल्स को बनाते किस तरह से हैं, क्योंकि हमारे पास नेचुरली अगर कहीं पे मौजूद भी हो नैनो पार्टिकल्स तो हमारी अप्रोच उस तरह से उस तक नहीं होती। सो अगर हमने नैनो पार्टिकल बनाने हों तो हम किस तरह से बनाएंगे, इसको हम डिवाइड कर सकते हैं टू अप्रोचेज़ या टू प्रोसेस में। We can categorize it into two different approaches. Nano particles हमने बनाने हों तो हम इनको बॉटम अप अप्रोच से भी बना सकते हैं या टॉप डाउन अप्रोचेस से हम इसको फैब्रिकेट कर सकते हैं। इनमें फ़र्क क्या है, एक तो आप, आपको नाम से इसके अंडरस्टैंड हो जाएगा इसमें फ़र्क क्या है। उसके लिए अगर आप ये फिगर को भी फॉलो करें तो टॉप डाउन अप्रोच और bottom up approach. Top down जिस तरह अपने नाम से ज़ाहिर है कि इसमें हमारे पास कोई मटेरियल बल्क की फॉर्म में मौजूद होता है, हम इसको डिवाइड करते जाते हैं, छोटा करते जाते हैं अनटिल के ये नैनो स्केल लेवल तक डिवाइड हो जाए। इसलिए हम इसको बोलते हैं टॉप डाउन अप्रोच। ऐसी अप्रोच जिसमें हम एक टॉप मतलब बल्क फॉर्म में मटेरियल को डिवाइड करते जाते हैं और इतना छोटा कर देते हैं कि उसके जो हमारे पास जो नैनो पार्टिकल्स हैं नैनो स्केल पे वो हमें अचीव हो जाए। On the other hand bottom up approach अपने नाम से ज़ाहिर है इसमें हम फैब्रिकेशन की तरफ जाते हैं। हमारे पास कोई भी मटेरियल है वो in the form of vapours, जिस तरह फिज़िकल वेपर डेपोजिशन में आपने पढ़ा था कि हम उनको वेपर्स में एटॉमिक लेवल में कन्वर्ट करते हैं और उसको किसी क्लस्टर के ऊपर जो है वो उसकी थिन लेयर को फैब्रिकेट करते हैं और वो जो थिन लेयर है वो नैनो स्केल की वो हम डिसाइड करते हैं इन एटम्स की, उन वेपर्स की रेंज से कि उसकी थिकनेस जो है वो किस तरह की होगी। अब इनको डेली रूटीन से अगर आप एग्जांपल से समझें तो हमारे पास जो टॉप डाउन अप्रोच है, for example if you if we are want to make a statue, अगर हमने स्टैचू बनाना है तो टॉप डाउन अप्रोच क्या है, जिस तरह फॉर एग्जांपल हमारे पास एक बहुत बड़ा पत्थर है, स्टोन है, हम उसको जो है वो तराशते हैं, उसको काटते हैं, उसको छोटा करते हैं डिफरेंट एंगल से और छोटा करते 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 उसको एक पर्टिकुलर शेप में ले आते हैं, एक स्टैचू की शेप में ले आते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि हम एक बहुत बड़ा पत्थर था उसको डिवाइड करते करते हमने उसको एक पर्टिकुलर शेप दे दी। तो ये था टॉप डाउन अप्रोच स्टैचू बनाने की। On the other hand bottom up क्या है कि let's suppose हमने अब वही स्टैचू बनाना है लेकिन मिट्टी का बनाना है, क्ले का बनाना है।
तो हम डिफरेंट एंगल से छोटे छोटे पार्ट्स मिट्टी के लेते हैं, गीली मिट्टी के, और उनको डिफरेंट एंगल पे मिलाते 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 उन छोटे छोटे पार्ट से, मिट्टी के छोटे छोटे ज़र्रों से, छोटे छोटे टुकड़ों को आपस में मिला के उन छोटे छोटे टुकड़ों से हम एक बड़ा सारा स्टैचू जो है वो बना लेते हैं। सो आप इसको एक आसान सी एग्जांपल को अपने माइंड में रख सकते हैं कि जिस तरह हमने स्टोन से स्टोन का स्टैचू बनाया, बड़े पत्थर से छोटे पत्थर की तरफ आए तो वो टॉप डाउन है, और बॉटम अप अप्रोच से आप समझ सकते हैं कि हमने एक छोटे छोटे मिट्टी के ज़रात को मिला के एक बड़ा बड़ा जो है वो एक स्टैचू जो है वो बना लिया। तो हमारे पास इसी एग्जाम्पल से आप माइंड में रख सकते हैं कि किस तरह हम बल्क से नैनो स्केल लेवल पे आ सकते हैं या नैनो स्केल लेवल से छोटे से छोटे पार्टिकल्स को जो कि Nano materials हैं उनको मिला के आपस में इस तरह का बड़ा मटेरियल बना सकते हैं जिनमें नैनो पार्टिकल्स की, Nano materials की प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो होल्ड करती हैं। सो नेक्स्ट हम इस लेक्चर में डिटेल से देखेंगे कि हमारे पास जो बॉटम अप अप्रोचेज़ हैं और टॉप डाउन अप्रोचेज़ हैं उनकी डिटेल हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ये कौन कौन से हैं, जिसमें बॉटम अप अप्रोच में आ जाएंगे physical vapour deposition process, chemical vapour deposition process, और टॉप डाउन में हमारे पास लिथोग्राफिक टेक्निक्स, बॉल माइनिंग वाली सारी जो टेक्निक्स हैं वो आ जाएंगी। सो, अगर हम इसको वन बाय वन डिस्कस करें तो बॉटम अप अप्रोच में हमारे पास मेन दो मेथड आ जाते हैं, जिसमें एक है फिज़िकल मेथड जिसको फिज़िकल वेपर डेपोजिशन मेथड भी बोलते हैं, और दूसरा है केमिकल वेपर डेपोजिशन मेथड जिसको इन शॉर्ट हम केमिकल मेथड बोलेंगे। सो, अपने नाम से वैसे बड़ा इजी सारा फ़र्क वाज़ेह है कि फ़िज़िकल मेथड में हम Nano materials को फिज़िकली जनरेट करके उसको किसी भी सबस्ट्रेट के ऊपर जो है वो बम्बार्ड करते हैं, उसकी लेयर को जो फैब्रिकेट करते हैं। सो फिज़िकल वेपर मेथड में होगा ये कि हमारे पास जो वेपर्स ऑफ मटेरियल जो हैं वो डिपॉजिट होते हैं सबस्ट्रेट, मतलब जिसके ऊपर हमने उसकी लेयर को फैब्रिकेट करना है, और ये काम हाई वैक्यूम में होता है ताकि जो इम्प्योरिटी है, जो कंटेमिनेशन है, उसका जो पॉसिबिलिटी है वो कम से कम हो। जबकि on the other hand chemical method जो अपने नाम से ज़ाहिर है कि हमारे पास इसमें जो Nano मटेरियल जनरेट होंगे वो इन the form of और in the in the result of chemical reaction की वजह से होगा। So nano materials are obtained during chemical reactions. और हमारे पास जो फिज़िकल मेथड के जो इम्पोर्टेंट कुछ टेक्निक्स हैं उसमें स्पटरिंग है, थर्मल एवेपोरेशन है, इलेक्ट्रॉन बीम एवेपोरेशन है, फोकस्ड आयन बीम जो है वो मेथड है। ये सारे के सारे आगे फर्दर जो मेथड हैं वो डिफरेंट वीडियोस में जो हैं वो आ, मैंने लेक्चर्स में कवर अप किए हैं कि किस तरह हर एक जो टॉपिक है, हर एक मेथड को किस तरह हम जो है वो परसू करते हैं। ऑन the other hand जो केमिकल मेथड है उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट और वाइटल रोल प्ले कर रहा है वो सेल्फ असेंबली मेथड है, जिसमें एक जो है आपने किया है लास्ट कुछ टॉपिक्स में, that is self assembly monolayer, जिनको सैम्स भी बोलते हैं।
और उसके अलावा जो इम्पोर्टेंट मेथड है वो सॉल जेल टेक्निक है, हाइड्रोथर्मल मेथड है और इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड है। इन दोनों का अगर कंपैरिजन किया जाए तो हमारे पास जो मोस्ट सफिस्टिकेटेड मेथड जो है, जो हमारे पास जिससे हमें ज़्यादा बेहतर तौर पे Nano materials गेन होते हैं, वो हमारे पास केमिकल मेथड है, लेकिन ऑन the same and ये थोड़ा एक्सपेंसिव है। जबकि फ़िज़िकल मेथड जो है ऑन the जब हम इनका कंपैरिजन करें सो फिज़िकल जो मेथड है ये चीप है और ईजी टू गेन है। सो इस तरह से इनका आप कंपैरिजन कर सकते हैं और जिस हिसाब का हमें रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से फिर हम डिसाइड करते हैं कि हमने कौन सा जो मेथड है वो फॉलो करना है। सो जो नेक्स्ट हमारे पास प्रोसेस है सेकंड वाला, वो टॉप डाउन प्रोसेस है। टॉप डाउन प्रोसेस को हम दो टेक्निक्स में डिवाइड कर सकते हैं, एक है बॉल माइनिंग टेक्निक्स और एक है लिथोग्राफिक टेक्निक्स। बॉल माइनिंग में हम ग्राइंड करते हैं किसी भी मटेरियल को to the nano scale level. It involves grinding of materials into extremely fine powdered of nano size. हम uh, कोई बल्क में अपना मटेरियल लेंगे और उसको ग्राइंड करेंगे जब तक वो नैनो साइज़ में कन्वर्ट ना हो जाए। और उसके बाद हमारे पास जो मेन टेक्निक है जो हम यूज़ करते हैं टॉप डाउन प्रोसेस के तौर पे वो है लिथोग्राफिक टेक्निक्स। लिथोग्राफी टेक्निक में हम बेसिकली अपने नाम से ज़ाहिर है कि हम इसमें प्रिंट करते हैं किसी भी नैनो साइज़ मटेरियल को, उसकी लेयर को किसी एक फैब्रिकेशन के लिए किसी बल्क मटेरियल के ऊपर to create nano structures. So it is a process of imprinting writing pattern in nano level in order to create nano structures. So lithographic techniques जो हैं इनको हम दो पार्ट्स में, दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। एक को हम बोलते हैं ऑप्टिकल लिथोग्राफी, ऐसी लिथोग्राफिक टेक्निक्स जिनमें हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को यूज़ करते हैं नैनो स्ट्रक्चर्स को क्रिएट करने के लिए। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन में हम एक्सरे को यूज़ कर सकते हैं, अल्ट्रावायलेट को और बाज़ औक़ात लेज़र बीम को यूज़ करते हैं। सो, जिस हिसाब से हम जिस रेडिएशन को यूज़ करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर एक्सरे करेंगे तो हम उसको बोलते हैं x-ray lithography. Ultraviolet radiation use करेंगे तो उनको बोलेंगे अल्ट्रावायलेट लिथोग्राफी। और दूसरी जो इसमें कैटेगरी है वो है पार्टिकल लिथोग्राफी। जिस तरह अपने नाम से ज़ाहिर है कि हम इसमें पार्टिकल को यूज़ करेंगे प्रिंट कराने के लिए पैटर्न नैनो साइज़ का। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन को या किसी आयन बीम को हम यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम इलेक्ट्रॉन यूज़ कर रहे होंगे तो फिर हम उसको इलेक्ट्रॉन बीम लिथोग्राफी का नाम देंगे। सो इस तरह से हमारे पास ये जो टॉप डाउन प्रोसेस है उसको हम इन दो मेथड्स के थ्रू कैटेगराइज कर सकते हैं और बारी बारी डिफरेंट जो टेक्निक हैं वो डिफरेंट वीडियोस में जो हैं वो आपसे शेयर की जाएंगी। हर एक जो मेथड है उसके अपने फ़ायदे हैं, एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, डिपेंड करता है आपको कौन सी चीज़ किस तरह से चाहिए, उस भी बुनियाद पे फिर हम डिसाइड करते हैं कि हम कौन सी टेक्निक को यूटिलाइज़ करेंगे।
सो, इस तरह से आपने देखा कि हम किस तरह से Nano materials को सिंथेसाइज कर सकते हैं। हमने इसकी दो कैटेगरीज़ को देखा है, बॉटम अप अप्रोच को और टॉप डाउन अप्रोचेस को। बॉटम अप अप्रोच में हमने फिजिकल वेपर डेपोजिशन और केमिकल वेपर डेपोजिशन मेथड को देखा और टॉप डाउन अप्रोच में हमने ओवरव्यू लिया जो कि हमारे पास बॉल माइनिंग और लिथोग्राफिक टेक्निक्स हैं। किस तरह तो ये सारे के सारे जो टेक्निक्स हैं इनको यूज़ करके हम Nano materials को फैब्रिकेट जो है वो कर सकते हैं।